हाई फ्रेंड्स दिस इस उभाश एंड वेलकम टो एस्टे सोलेशन्स दोस्तों आज हम एक नए टॉपिक पर वीडियो लेके आए हैं जिसका नाम है डिफ्रेंस बिट्मिन डिफ्लेक्शन और डिफॉर्मेशन जैसे कि आप जानते हो यह एक बहुत ही बेसिक टॉपिक है और आई होप आपको समझ आएगा हम बहुत ही सिंपल वे में इसको एक्स्प्रेंड करने की कुशिश करेंगे तो शुरू करते हैं सबसे पहले हम देखते हैं डिफ्लेक्शन होदी क्या है डिफ्लेक्शन होती है एक टेंपरेरी डिस्प्लेस्मेंट आप देखिए टेंपरेरी displacement हो जाएगी और जब आप इसके उपर से लोड हटाते हो ठीक है यह अपनी शेव रिगेंड कर लेती है तब इसको हम बोलेंगे temporary displacement यानि कि इसमें क्या हो था deflection होई थी ठीक है क्योंकि जब आप लोड हटा रहे हो तो यह अपनी शेव बापस क्या होता है यानि कि एक बार जिसमें जो displacement हो गया वह रिवर्स नहीं होगा जैसे हमारा deflection के इसमें रिवर्स होगा जैसे हमने लोड को हटाया तो उसने अपनी शेव पापस ही रिगेंड कर ली बट अगर हम बात करते हैं deflection की तो वह क्या होता है पर्मानेट displacement होती है और इस केस में हमारी जो भी मैं वह अपनी शेव रिगेंड नहीं करती है फर इसमपल जैसे हम एक भी मिल ले लेते हैं अब इसके उपर हम लोड अप्लाई करते हैं कुछ भी जब लोड अप्लाई करेंगे यह थोड़ी जुग deflection क्या थी एक temporary displacement थी यानि कि जब आपने लोड लगाया तो आपकी beam displaced हुई बट आपने जैसे ही लोड हटाया तो उसने अपनी शेव को रिगेंड कर लिया बट deformation की बात करें तो जैसे आपने लोड लगाया तो उसमें deformation हुई बट जैसे आपने लोड हटाया तो उस पे पपस शेव को रिगेंड नहीं किया ठीक है I hope आपको यह समझ आ गया होगा thank you very much for watching this video